आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello friend, question में पूछ रहा है कि under what condition under what condition is the scalar product of a two non zero vector zero. मतलब कि दो को नॉन जीरो वेक्टर है, मान लो कि वेक्टर ए है जो कि नॉन जीरो वेक्टर है और वेक्टर बी एक नॉन जीरो वेक्टर, ठीक है, दोनों के बीच में एंगल थीटा मान लेते हैं, ठीक। तो बोल रहा है स्केलर प्रोडक्ट यानी कि डॉट प्रोडक्ट, इसका मतलब क्या हुआ, डॉट प्रोडक्ट, ठीक। A dot B equal to क्या होता है, magnitude of vector A magnitude of vector B into cos theta. अब क्वेश्चन में हमसे ये बोल रहा है कि ये ये हो नॉन जीरो वेक्टर है, यानी कि magnitude of vector A not equal to zero, magnitude of vector B not equal to zero, और किस किस कंडीशन में जीरो होगा, under what condition is scalar product of two non zero vector is zero, यानी कि जीरो बोल रहा है। तो क्या करते हैं, डॉट प्रोडक्ट इसको जीरो कर देते हैं, ठीक। Magnitude of vector A magnitude of vector B cos theta, ठीक, यानी कि कॉस थीटा इक्वल टू क्या आ जाएगा यहाँ से मेरा जीरो, तो थीटा इक्वल टू क्या होगा नाइन्टी डिग्री, यानी कि वेक्टर ए और वेक्टर बी दोनों क्या होना चाहिए नब्बे डिग्री हो गया, तभी क्या होगा उसका जो स्केलर प्रोडक्ट होगा जीरो होगा, यानी कि दोनों वेक्टर एक दूसरे के नब्बे डिग्री होगा, तब ए वाला कंडीशन सेटिस्फाई करेगा। तो क्या कंडीशन होगा, angle between this two vector, the angle the angle between between the two the two vectors two vector should be zero, और शुड बी शुड बी क्या होगा, शुड बी 90 डिग्री, 90 डिग्री होगा दोनों के बीच में एंगल, तभी ये जीरो पॉसिबल होगा, ठीक। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।